हेलो फ्रेंड्स, Anjana kitchen में आपका स्वागत है। आज हम साबूदाने के पापड़ बनाएंगे। साबूदाने पापड़ को कभी भी तल कर खाया जा सकता है, ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, साबूदाने के पापड़ बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक कप साबूदाना को दो तीन पानी से साफ करके भिगो लिया था। ये साबूदाना भीगे हुए हैं, ये अच्छे से फूल गए हैं। एक कप साबूदाने में दो कप पानी डालकर भिगोया है। ये साबूदाना चार से पाँच घंटे में फूल कर तैयार हो जाते हैं। अब इनसे पापड़ बनाएंगे। ये मैंने कढ़ाई ले लिए हैं और इसमें भीगे हुए साबूदाने डाल देंगे। साबूदाने में चार कप पानी डाल देंगे। साबूदाने को फूलने के समय भी दो कप पानी डाले थे। टोटल इसमें छः कप पानी डाले हैं। अब इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा नमक कम ही डालें। छोटा चम्मच से एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच साबुत जीरा ऐड कर देंगे और सभी को मिक्स करते हुए चला देंगे। बीच बीच में चलाते रहें इसे। बस ध्यान रखना है कि जो साबूदाना होता है उसमें काफ़ी सारा स्टार्च होता है, तो साबूदाना नीचे पेंदी में बैठने लगता है, तो बीच बीच में इसे आप चलाते रहें। बीस से पच्चीस मिनट में साबूदाना ये हल्की होकर धीरे धीरे ऊपर आने लगेगी। तो देखिए कैसे ये हल्की होकर ऊपर आने लगी है। आप जितने भी पापड़ बना रहे हो, चाहे चावल की चाहे सूजी की, साबूदाना के पापड़ बनाने में सबसे ज़्यादा आसान होते हैं और ये खाने में सबसे ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। साबूदाना में स्टार्च की वजह से गाढ़ा हो जाता है, इसलिए इसमें पानी की कमी ना करें।
साबूदाना अच्छे से पक गया है और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। और जब ठंडा हो जाए तो आप देख सकते हैं घोल गाढ़ा होने लगा है। धूप में पन्नी बिछा देंगे और कलछी से थोड़ा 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 घोल डाल देंगे। घोल अपने शेप में गोल गोल आकार ले लेती है। देखिए फ्रेंड्स, सारे पापड़ बनाकर धूप में सूखने के लिए डाल दिए हैं। सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर अच्छे धूप है तो दो दिन में अच्छे से सूख कर साबूदाने के पापड़ तैयार हो जाते हैं। सारे पापड़ सूखने के लिए डाल दिए हैं। पापड़ सूखने के बाद मैंने एक कटोरे में निकाल लिए हैं। अब इसे फ्राई कर लेंगे। पापड़ जब भी छाने तो तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तेल में पापड़ डालकर छान लेंगे। और साबूदाना के पापड़ डालकर तेल में छानेंगे। और साबूदाना पापड़ खिलने लगी है और फूल कर ऊपर भी आने लगी है। थोड़ा सा छोलनी से चला देंगे और फ्लेम कर देंगे धीमी। ये बहुत जल्दी भून कर तैयार हो जाती है। और ये देखिए कुरकुरे साबूदाने का पापड़ बनकर तैयार हो गई है। एयर टाइट कंटेनर में भर कर रखें और जब भी मन करे निकालिए, तलिए और खाइए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि साबूदाने के पापड़ कैसी लगी, ताकि अगले आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। एक लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें friends. Thank you friends, thanks for watching.